School of planning and architecture ये New Delhi में है और यहाँ पे वेरियस पोस्ट निकली हुई हैं, तीन पोस्ट हैं, तीनों में एक एक वैकेंसी है और आपको ग्रुप बी की पोस्ट मिलेगी हिंदी ट्रांसलेटर के लिए, केवल एक ही वैकेंसी है, वो है यूआर के लिए। आगे एज के बारे में बात की जाए तो पैंतीस साल से अधिक आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। लेवल सिक्स की आपको सैलरी मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ तक। और इसके बाद बताते हैं आपकी qualification post of Hindi translator के लिए क्या होनी चाहिए। तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए, यानी कि बीए होनी चाहिए। और बीए में क्या होना चाहिए, Hindi and English as elective subject होनी चाहिए, या फिर आपके पास डिग्री में संस्कृत और English as elective and Hindi as optional subject होना चाहिए। इसके बाद नंबर दो पे कहते हैं पाँच साल का आपको translation में English to Hindi and Hindi to English आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए from a well established and reputed office. जो आपका सरकारी प्राइवेट हो कुछ भी हो सकता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पाँच साल का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। आगे फिर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस इन्होंने दिए हैं और ये कहते हैं कि आपकी जो Application Form है ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है और कहाँ पे पहुँचना चाहिए, registrar school of planning and architecture four block B Indraprastha estate New Delhi, और इनका पिन कोड है double one triple zero two. और ये एक महीने के अंदर पहुंच जाना चाहिए, यानी कि अट्ठाईस से उनतीस मई तक इनके पास पहुंच जाना चाहिए। और application for the post of Hindi translator ये आपको जो आपका लिफाफा होता है उसके ऊपर लिखना है और स्पीड पोस्ट से भेजना है। इसके बाद फिर कहते हैं जो फीस आपकी होगी एक हज़ार रुपये होगी जनरल ओबीसी के लिए, और S C S T P W D E W S या फिर किसी भी कैटेगरी से कोई भी महिला है उनके लिए कोई फ़ीस नहीं होगी, उनकी फ़ीस माफ़ की जा रही है। और जो आपको पे करना है इनकी वेबसाइट पे लिंक है, वहाँ पे आप ऑनलाइन पे करेंगे। इसके बाद कहते हैं कि जब आप ऑफलाइन फॉर्म भेजेंगे तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट साथ में अटैच नहीं करना है। आगे फिर कहते हैं जब आपको डॉक्यूमेंट्स से हमें ज़रूरत होगी तो जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम पे आपके ओरिजिनल भी आएंगे और सेल्फ अटेस्टेड जितनी सारी कॉपीज़ हैं वो भी आएंगी, तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे ही चेक की जाएगी। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका कब होगा, कैसे होगा, ये आपको ईमेल या फिर वेबसाइट के माध्यम से ही पता चलेगा, जो आपके एग्जामिनेशन के बाद होगा। आगे फिर कहते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, तो इसके लिए रिटन टेस्ट भी कंडक्ट करा सकते हैं या फिर इंटरव्यू भी कंडक्ट करा सकते हैं, वो अपनी सुविधा अनुसार देखेंगे, पोस्ट के अनुसार क्या करना चाहिए। आगे फिर चलते हैं और भी इंस्ट्रक्शंस इन्होंने दिए हैं। तो देखिए लास्ट डेट क्या है, इन्होंने क्या है, date for determining the eligibility criteria पर एज लिमिट, जो आपकी एज काउंट होगी और आपकी जो क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए वो अट्ठाईस मई दो हज़ार बाईस तक कंप्लीट होनी चाहिए और लास्ट डेट इसकी वही है। तो आगे फिर कहते हैं कि देखिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो आप इसको टाइप करा सकते हैं कहीं पे जाके या फिर अपनी ओन हैंड राइटिंग से टाइप आपको फिल करना है। और आगे फिर कहते हैं कि अगर कॉलम आपको कम पड़ते हैं तो एक्स्ट्रा सीट आप ले सकते हैं और कोई भी टी ए डी आपको नहीं दिया जाएगा। तो इस फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको लिंक मिल जाएगा हमारी वीडियो के इसी डिस्क्रिप्शन में। और इस तरह का आपका फॉर्म होगा तीन पेज का।
तो आप देख लें और डाउनलोड कर लें एक बार, जनरल इंस्ट्रक्शंस आप ध्यान से पढ़ लें। लेकिन पाँच साल का एक्सपीरियंस किसी बंदे को है और वो ये जॉब करेगा, मुझे नहीं लगता। खैर, अगर आप एलिजिबल हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पहले ही बता दिया था कि इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस है, थंबनेल पे आपने देख लिया होगा, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि बहुत कम कैंडिडेट्स के पास इतना एक्सपीरियंस होता है और वो भी आपकी पैंतीस साल से कम एज होनी चाहिए। चलिए ठीक है, और बाकी देखते हैं अगर आगे कोई ऐसी RECRUITMENT आती है। हालांकि फ़िलहाल जैसे नवंबर दिसंबर में काफ़ी सारी रिक्रूटमेंट्स आई थी, लेकिन अब वो बात नहीं है। एक दो एक दो आती, डेपुटेशन पे आती रहती ट्रांसलेटर की, लेकिन डेपुटेशन पे कोई फ़ायदा नहीं है, सरकारी अफसरों को ही सरकारी अफसर बना दिया जाता है। तो अगर फ्रेशर्स के लिए, यानी कि जिनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जिनके पास केवल क्वालिफिकेशन है, उनके लिए कोई RECRUITMENT आती है तो इसी चैनल पे आपको बता दिया जाएगा।